The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
सो आइए बात करते हैं कि अगर आपको कोई advice दे रहा है, ऑब्वियसली आपने यूट्यूब खोला, इंटरनेट खोला, टिकटॉक खोला, तो 10 में से 5 वीडियो, 5 पोस्ट ऐसी होगी जो कुछ ना कुछ advice दे रहे हैं, ऐसे करो, वैसे करो, ऐसे पहनो, या तो कुछ फ्लॉन्ट कर रहे होंगे कि ये देखो वो देखो, अच्छा फलाना ढमकाना। सो देखो यार, it's very important कि आपको ये पता हो कि किसके पीछे जाना है, किसको इग्नोर करना है। ये नहीं पता होगा तो भाई साहब आप बहुत पछताओगे भी, धोखे भी खाओगे, राइट। नंबर एक, आपको ये जानना चाहिए how to spot a bad advice. और दूसरी तरफ हम ये भी बिल्कुल मना नहीं कर रहे कि भाई अगर आपको एक्चुअली ग्रो करना है ऑनलाइन सोशल मीडिया पे या आजकल के मार्केट में, तो आपको बिल्कुल एक कम्युनिटी बनानी होगी, एक सराउंडिंग सिस्टम, सपोर्ट सिस्टम रखना होगा, कई सारे आपको फ्रेंड्स रखने होंगे जो आपको एनकरेज करेंगे। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो सारा का सारा आपका सपोर्ट ग्रुप, एनकरेजमेंट का ग्रुप जो है वो सभी के सभी की दी गई हर advice आपके लिए सही होगी। जस्ट लाइक कि हमारी जो medical advice है, medical फील्ड के हम वीडियोस बनाते हैं, उसमें हमारे जितने एक 1.8, 1.9 मिलियन फॉलोअर्स हैं, अब उनमें कई advice आती है कि doctor साहब ऐसे कर लो, doctor साहब ऐसे कर लो, doctor हमें हमारी क्या कंडीशंस हैं, हमारे क्या सिचुएशंस हैं, उसके अकॉर्डिंग हम करते हैं। हमारे पास जो अवेलेबल टाइम है, रिसोर्सेज है, कंडीशंस है, उसके अकॉर्डिंग हम जो कर सकते हैं हम कर रहे हैं। आगे चल के कुछ और कर पाएंगे तो कर पाएंगे। सो, उस पर्टिकुलर पर्सन ने जो advice दी, जरूरी नहीं कि वो गलत हो, वो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सही हो सकती है, लेकिन वो हमारे लिए कितनी लागू होगी ये भी टोटली अलग है। तो हमें ये देखना होगा कि हम वो advice को अपने सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट में रखें या एक्चुअली उसको अपने कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म वाले कैटेगरी में लेके उस पर काम करें। सो, इसी को पहचानने की हम कोशिश करेंगे। और ये एक कमेंट की advice जरूरी नहीं है, ये एक अगर आप वीडियो देखते हो उसमें से आप advice ले लेते हो, आपका माइंड जो है सबकॉन्शियसली जिसको फॉलो करता है उस इन्फ्लुएंसर को, उस सोशल मीडिया के वीडियो को, वो अपने माइंड को इन्फ्लुएंस करने लगता है। और इसी पे आप लोगों के जितने भी डिसीजंस होते हैं लाइफ के, वो भी मायने रखते हैं। लिटरली सर्वे में ये देखा गया है कि 30% ऑफ पीपल ये क्लेम करेंगे कि करते हैं कि उन्होंने कोई ऐसी फलाना ढमकाने वाली चीज खरीदी, चाहे वो एक मोबाइल हो या चाहे वो कोई भी प्रोडक्ट हो, वो इसलिए खरीदी क्योंकि उनको किसी Social media influencer ने के, के पास ये दिखा, यानी वो ले रहा था तो हमने लिया, वो यूज कर रहा तो हमने किया, वो ये कपड़े पहन रहा तो हमने किया, वो ऐसे जी रहा तो हमने किया, वो ऐसे चल रहा तो हमने किया। ऐसा 30% मिनिमम लोग हैं। ऑल्दो इस पे कोई स्पेसिफिक रिसर्च डेटा वो नहीं मिलेगा कि हम एग्जैक्ट नंबर बताएं, पर ये एकदम मिनिमम कह रहे हैं, इससे ज्यादा तो होंगे होंगे। और लेकिन रिसर्च ने ये जरूर बताया है कि एक बैड और गुड सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर का क्या मतलब होता है, उसको थोड़ा समझते हैं और फिर समझते हैं कि एक बैड advice क्या हो सकती है, उसको कैसे स्पॉट करें। उसके दो तीन पॉइंट्स आप सिर्फ दो तीन पॉइंट्स ही याद रख लोगे ना, उतना भी बहुत है और समझने वाली बात है ये। सी, रिसर्च क्या बताती है <clears throat> कि इट्स नॉट इनफ कि आप एक इन्फ्लुएंसर हो, आपको कि आपकी एक ह्यूज फैन फॉलोइंग है, क्योंकि लेट्स बी फ्रैंक, ये फैन फॉलोइंग खरीदी भी जा सकती है, कई सारे क्लिक बेट्स भी होते हैं, कई सारे खरीद वेरिफिकेशन भी खरीदा जा सकता है, बहुत कुछ खरीदा जा सकता है। That is a different thing, वो डिफरेंट एस्पेक्ट है। बट देन अगर किसी के पास बहुत सारे फॉलोवर हैं भी, तो क्या वो जरूरी है कि वो सही बोल रहा है? चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो टिकटॉक हो, उसमें आपको ऐसे एग्जाम्पल मिल जाएंगे यूट्यूब में भी जो बिल्कुल ही टोटली बुलशिट बोलते हैं, लेकिन उनके पास बहुत फॉलोवर है। या टिकटॉक में भी जिनकी वीडियोस में कोई लॉजिक नहीं है लेकिन उनके बहुत फॉलोवर हैं। तो फिर आपको ये बिल्कुल दिमाग आपका खुद का कॉमन सेंस तो लगाना पड़ेगा। सो, इस एक रिसर्च एक्चुअली हुई थी इसमें, जिसमें कि कुछ 365 रिस्पॉन्डर्स को देखा गया और उनमें सोचा गया कि उनमें देखा गया कि ये एक जिसके भी आप बात सुनते हो, एक एडवाइजर, एक इन्फ्लुएंसर, उसके बारे में क्या कैरेक्टरिस्टिक है जो एक्चुअली बहुत मायने रखती है। सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक गेस मारोगे क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक जो है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि एक इन्फ्लुएंसर, एक एडवाइस देने वाले की सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है। जो हमें जो ऑप्शंस हैं वो मैं बताता हूं। फर्स्ट मैं दे रहा हूं ऑथेंटिसिटी को। ऑथेंटिसिटी का मतलब है कि how much can you trust that person, उसकी advice, उस इन्फ्लुएंसर के रिकमेंडेशन को, वो कितने ऑथेंटिक रिकमेंडेशन है, कितने सिंसियर रिकमेंडेशन है, ये आप कितना ट्रस्ट कर सकते हो, ये ऑथेंटिसिटी होती है। ये नहीं कि उसको किसी ने पैसा दे दिया कि हाँ भाई ये इसकी प्रमोशन करो तो वो कर देगा, सो वो ऑथेंटिक नहीं रह गया, वो, वो तो भाई जो मर्जी है, right. So that's becomes authenticity and उसका खुद का दैट ऑब्जेक्टिव। सेकंड चीज जो है वो है expertise. Whether you go for expertise और ऑथेंटिसिटी। एक्सपर्टीज मतलब अगर हम कह रहे हैं आपको कि ऐसे कपड़े पहनो, तो क्या मैं इस चीज में एक्सपर्ट हूं? या मैं कहूंगा कि भाई आप ऐसा करो, आप अपने पेंटिंग ऐसे बनाओ, क्या मैं पेंटर हूं, क्या मैं एक्सपर्ट हूं, ब्रश ऐसे मत पकड़ो वैसे पकड़ो। सो, आप अगर किसी इन्फ्लुएंसर की बात सुन रहे हो, किसी advice की, लोग सोशल मीडिया पे हो या जनरल लाइफ में हो, कोई आपको advice दे रहा है तो क्या वो पर्सन उस पर्टिकुलर advice देने वाली फील्ड में एक्सपर्ट है या नहीं, या कितना एक्सपीरियंस्ड है उस पर्टिकुलर फील्ड में। अगर मैं खाना बना सकता हूं, घर में खाना बनाता हूं, that does not make me a chef कि मैं किसी की गलती निकालूं। मैं एक आधे एक्स्ट्रा टिप बता सकता हूं, लेकिन गलती निकालना, advice देना वो मेरा काम नहीं है। फिर भी medical पॉइंट ऑफ व्यू से मैं advice दे सकता हूं कि मेडिकली ये तेल घी बटर मलाई गलत गलत है, मक्खन वक्खन कम खाना है, नमक कम खाना है, वो सब वो अलग हो गया। लेकिन एक टेस्ट कैसे लाना है वो एक शेफ का काम है, right? That's the thing. So similarly authenticity हो गया, एक्सपर्टीज हो गया, याद रखिए आपको चुनना है आपका इंपॉर्टेंट क्या है। Third is similarity of the audience. क्या क्या इस चीज में कई लोग कई लोग कहते हैं ये इंडियन है तो हम इसकी बात सुनेंगे, ये बाहर का है हम उसकी बात नहीं सुनेंगे, राइट? ये लेडीज हैं, ये फीमेल है तो हम फीमेल की बात सुनेंगे, फीमेल ने बोला तो फीमेल की बात सुनेंगे, ये सही बोलती होगी। तो क्या एक पर्सन अपने उस पर्टिकुलर कोई ना कोई, चाहे ये हिंदू है, ये मुसलमान है, राइट, ये सिख है, ये हमारे ये है, क्या उस पॉइंट को, सिमिलैरिटी को आप ज्यादा मायने दोगे, राइट? वो भी एक पॉइंट देखा गया है कि हाँ भाई वो भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फोर्थ पॉइंट देखा गया है, जी हाँ, फोर्थ और बहुत बड़ा पॉइंट देखा गया है अट्रैक्टिवनेस को। जी हाँ, <laughs> अनफॉर्चुनेटली यस, कोई कितना सुंदर है उसकी वो बात फिर मानी जाती है। अगर आप सुंदर है, आप बोलते हो ये क्रीम लगाओ तो लोग लगाते। हाँ जी, आप चाहे झूठ बोलो, आप चाहे कुछ बोलो, जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, you can not escape from aesthetics. And कोई बहुत बड़ा बॉडी बिल्डर है, चाहे उसको कख ना आता हो, उसने टीके लगा के करा हो, वो वो जो बोल देगा लोग मान लेते हैं, चाहे वो लॉजिकल है या इलॉजिकल है। That's what I am saying. So what is most important for you? Is it the attractiveness, the aesthetic, the looks? Is it the similarity of the audience? Is it the expertise behind that person's knowledge, that person's advice? या do you think uh, the authenticity of the, जो उसके दिल में है, authenticity of that advice, क्या चीज आपको सबसे जरूरी लगती है वो अपने कमेंट सेक्शन में लिखा है। मैं यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और बताऊंगा जिससे आप पहचान सकते हो कि कोई advice इन्फ्लुएंसर की वीडियो हो, ऑडियो हो, कोई रिकमेंडेशन हो, वो कितनी अच्छी है या नहीं। उसको समझने के लिए आपको दो चीज समझनी है कि is a person giving you advice actually where you want to be in your life. ये है, क्या वो पर्सन जो आपको advice दे रहा है, नंबर वन, या तो वो एक्सपर्ट एक्सपर्ट है उस फील्ड का, तब तो ये सवाल ही नहीं आता। अगर वो एक्सपर्ट नहीं है तो क्या वो अपनी उस जगह से गुजर चुका है, क्या उसने वो एक्सपीरियंस किया है जो वो आपको advice दे रहा है, राइट? आप ऐसे इंसान से घर खरीदने की advice नहीं ले सकते जो पिछले 25 साल से रेंट पे रह रहा हो, राइट? या ऐसे इंसान से जो कभी कभार घर में एक आधी डिश बना लेते हैं या खाना कभी किचन में गया नहीं, आप उससे कुकिंग की advice नहीं ले सकते, राइट? अनलेस एंड अनटिल वो एक doctor medical advice दे रहा हो, right? So that's what I am saying. एक बिजनेस ग्रो करने की आप अगर ऐसे पर्सन से अपने आप को, मान लो आज के डेट में सोशल मीडिया पे ग्रो करने के लिए बहुत लोग उतारू है कि मुझे भी अपनी वीडियो वायरल करनी है, तो उसके लिए लोग क्या करूं क्या करूं क्या करूं advice करते रहते हैं और उल्टे सीधे ट्रिक्स ट्राई करते रहते हैं, राइट? और 90% advice जो होती है वो रॉन्ग होती है। लोग ये कर लो वो कर लो, ये आप अगर अपने कंटेंट पे कंटेंट पे ध्यान दोगे तो आप बिल्कुल पॉसिबल है कि आप वायरल हो जाओ। बट ये चीज कोई नहीं बोलेगा, ज्यादातर लोग नहीं बोलते हैं और आपको गलत advice देते हैं। तो आपको ये देखना है क्या ऐसा पर्सन जो आपको advice दे रहा है आपके सिचुएशन, आप जहां रहते हो, जिस कंडीशन में रहते हो, आपकी जो घर की सिचुएशन है, क्या उससे निकला हुआ है, क्या आपकी सिचुएशन को वो समझ सकता है कि वो आपको advice दे रहा है, राइट? या फिर वो आपको ऐसी advice दे रहा है जो आपके लिए पॉसिबल ही नहीं है। तो आपको ये पॉइंट समझना पड़ेगा। और नंबर दूसरा और सबसे बड़ा पॉइंट जो आपको देना देखना है, बैड advice को पकड़ने का सबसे बड़ा पॉइंट है, you have to ask yourself, आपको अपने आप से पूछना है कि is there something in this for them. जो advice दे रहा है क्या उसका इस advice देने में कोई स्वार्थ है या नहीं। ये अगर आप सवाल का जवाब दे दोगे और फिर सोचोगे तब आपको समझ में आ जाएगा ये गुड advice है या बैड advice है। याद रखिए। और अनसॉलिसिटेड advice को भी आपको याद रखना है। पूछा नहीं कुछ नहीं आपको advice देना। मान लो आप, आप कमरे में गए, लेडीज के साथ बहुत होता है, आप एकदम कमरे में घुसे और वहां एक दो लेडीज आपको, अरे ये क्या पहन लिया, ये कॉम्बिनेशन खराब है, ये ऐसे नहीं लेना है, ये आई आईब्रोज नहीं लगाना, ये नहीं करना है, वो नहीं करना, फलाना फलाना। मेल्स के लिए ये क्या कॉम्बिनेशन है, गोविंदा बन के आ गए हो, something something something. So there are, एक तो ये हो गया लुक्स पे advice, एक हो गया कि ऐसे नहीं बात करते आप, आप सक्सेसफुल तब होंगे जब आप ये करोगे। आप एक, एक अनसोल, आपने advice मांगी नहीं लेकिन आपको मिल रही है। सो, कई बार आपको फिर सेल्फ खुद पे डाउट होने लगता है और आप ऐसी चीजों पे सोचने लग जाते हो जिसपे आपका एक्चुअली आपका आपकी करियर, आपका बिजनेस मैटर नहीं करता, आपके लुक्स पे उतना मैटर नहीं करता अनलेस एंड अनटिल वो उस तरीके का कोई बिजनेस हो लुक्स वाला या आप मॉडल हो या व्हाटएवर। लेकिन अगर आपका काम Medical फील्ड का है तो लुक्स मैटर नहीं करते, राइट? अगर आपका काम शेफ का है तो कोई लुक्स मैटर नहीं करते, वहां मैटर नहीं करता, लेकिन फिर भी कई लोग आपको वहां पर टारगेट कर सकते हैं क्योंकि उनकी कोई लुक्स की क्लासेस होंगी, कोई ब्यूटी प्रोडक्ट होगा बेचने वाला, फोटो, कभी कभी कभार उनका स्वार्थ होता है इसमें। सो आपको ये देखना होगा कि कोई अगर आपको बिना कोई मतलब के advice दे रहा है कि आप गोरा होना चाहते हो, आपको डाउट होएगा भाई मैं काला हूं कि नहीं हूं, मैं गोरा हूं कि नहीं हूं, चलो और गोरा हो जाते हैं। So you don't really need that advice, right? गोरे होने के, लंबे होना चाहते हो लंबे हो जाओ, एक लंबा होना एक उम्र के बाद हो ही नहीं सकते, वो जग जाहिर है, लेकिन फिर भी कई लोगों के पास नुस्खे फ्रॉम वेयर पता नहीं। सो देर आर थिंग्स जो झूठ है, तो आपको पता होना चाहिए बैड advice क्या है, गुड advice क्या है। ये सारे पॉइंट्स को निचोड़ के अगर आप अच्छे से सोचोगे, अपने दिमाग के पतीले में उसकी खिचड़ी पकाओगे तो समझ जाओगे कि कौन बैड advice दे रहा है आपको और कौन गुड। और अल्टीमेटली बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप वो चुन चुन के बैड advice देने वालों को हटा दीजिए, वरना आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, आज आप उनकी लाइन ऑफ थॉट्स में आ ही जाओगे और अपने मेन गोल को भूल जाओगे। So remember this and write down कि आपको कौन सा पॉइंट लगता है जो इन्फ्लुएंसर में होना चाहिए, क्या वो, क्या कौन सा आपके लिए मैटर करता है, उसकी authenticity, expertise, similarity of the audience और the attractiveness. And thank you so much, make sure to share, like, और इस वीडियो पे कुछ थोड़े से लाइक वाइक दे दो यार, कम से कम दो तीन हजार लाइक्स तो दे ही दो। Thank you so much, stay connected, stay healthy.